आईए स्विज्जर लेंड की प्राक्रतिक संदर्यसे सम्रिद्ध इस भूमी में श्रिमत भागवत कथा के माध्यम से हम दिव्यता को भरें हमारा शरीर भी पार्थिव है प्रिथ्विकाही रूप है इसमें भी संदर्य होना चाहिए गंदगी नहीं होना चाहिए सुन्दर वस्तर अलमकार आभुशन मेकप आदी आदी से इस शरीर को हम सजाते हैं सुन्दर बनाते हैं लेकिन उस संदर्य के साथ साथ दिव्यता का होना भी बहुत आवश्यक है हमारे तो ये संसकार रहे हैं कि हम जब भी किसी से मिलते हैं रामराम करते हैं जैशी कृष्ण करते हैं जैसियाराम करते हैं साईराम कहते हैं एक दिव्यता के भाव के साथ हम मिलते हैं आँखों में दिव्यता का अंजन लगा कर फिर स्रिष्टी को देखिए फिर सवंद्र्य को निरखिये विकार नहीं आएगा किसी भी सुन्दर्स्त्री को देखते समय उसके साथ उसके नारायन को उसके पती को देखना चाहिए अकेले लक्षमी को देखोगे मोह हो सकता है लेकिन नारायन के साथ लक्षमी को देखोगे आनन्द भी लोगे विकार से बचोगे केवल प्रकृती को देखोगे विकार आ सकता है और उस विकार के चलते विश्व के लोग प्रकृती को फिर भुग गया समझ कर एक्स्प्लोइट करते हैं ठीक है प्रकृती मां है मां पोशन करती है प्रकृती पोशन करे ये ठीक है उचित है लेकिन छिन लेना भोगना ये रावन की लगती है राम को छोड़कर सिता को अपहरित करके ले आया भगवान को छोड़कर जो केवल प्रकृती को ही भोग्या समझते हैं वो रावन की विचारधारा वाले लोग है श्रिव रशभान जाके सवंदर्य को निरखिये क्या अदभुत लावन्य है लेकिन बगल में खड़े श्री कृष्ण से राधा की शोभा राधा से श्री कृष्ण की शोभा और उन दोनों से हमारी शोभा देवगन आये थे भगवान राम के विवाहुच सव का दर्शन करने जब श्री सिता जी लगन मंडप में पधारी कहते हैं सिता जी के सवंदर्य को देखकर देवगन भी मोहित हो गए फिर राम जी की और दरश्टी गई और तुरंद भाव उठा ये हमारी मा है हमारी मा कितनी सुंदर है प्रणाम किया ये उपाय है प्रकृती को उस पुरुशुत्तम के साथ देखो संदर ये देखो लेकिन इश्वर की स्मृती के साथ दिव्यता हमारी दृष्टी में हो ये बहुत आवश्यक है तो भोग्या नहीं मानोगे पूज्या समझोगे वृत्ती रावन वाली नहीं होगी वृत्ती हिरन कशिप वाली नहीं होगी वृत्ती हमारी आसुरी नहीं होगी यह पृत्वी यह स्रिष्टी यह ब्रह्मांड बनाया है इश्वर ने हमारे लिए हम भी उसी के बनाये हुए हैं पूरी एक व्यवस्था करके तब भगवान ने हमें यहां बेजा याद रहे भूख आपको बाद में लगती है अन भगवान ने पहले से बना के तयार रखा आपके भीतर प्यास ने जन्म लिया उसके पहले पानी बन चुका था आपके फेफड़े प्राणवायू के लिए तरसने लगे जैसे ही जन्म हुआ और सांस शुरू हुई उससे पहले उस परमात्मा ने प्राणवायू बना के तयार रखी याद रखना आवश्चक्ता कभी भी अधुरी नहीं रहती आवश्चक्ताओं की पूर्ती होती ही है और इच्छाओं की पूर्ती कभी नहीं हो सकती जो भी आवश्चक है जिवन के लिए सब परमात्मा ने बनाया उपलब्द कराया जल आवश्चक है प्रकाश आवश्चक है पवन आवश्चक है यह पृत्वी आवश्चक है जो भी आवश्चक है सब परमात्मा के द्वारा उपलब्द कराया गया और तुमने देखा यह फ्री ओफ चार्ज है इस प्रत्वी पर बसने का किराया कभी भगवान ने वसुल किया कि 90 साल से धर्ती पर रह रहे हो और अफरीका में रहोगे तो थोड़ा कम किराया स्विजलेंड में रहोगे तो जादा किराया परमात्मा ने सूर्य का प्रकाश दिया रात में सूजाते हो चंदरमा की लाइट रोशनी डिम लाइट नाइट लेंप परमात्मा ने कभी उसका बिल भेजा आपको क्योंकि ये आपकी आवश्यक्ता है सूर्ज की उर्जा बिल्कुल फ्री आफ कॉस्ट तुम्हारे लिए जरूरी है ये सूर्ज नहो तो जीवन ही संभव नहीं इसलिए हमारे वेदों में सूर्ज को विश्व की आत्मा बताया गया है सूर्ज आत्मा जगतस तस्थुखश्चा विज्ञान भी कहता है जब सूर्ज ठंडा हो जाएगा तो आठवे मिनिट के बाद जिवस्रिष्टी समाप्त होना शुरू हो जाएगा सूर्य सकल उरजाओं का शुरूत है सूर्य से जीवन है विश्व की आत्मा है वह पवन चल रहा है हवा चल रही है मनुष्य की आवश्यक्ता में ही आता है परमात्मा ने ये नहीं कहा कि इतने सालों से तुम अपने फेफडों में प्रानवायू को भर रहे हो इतना चार पहले चुकाओ नहीं तो कल से तुमारी प्रानवायू बंद कर दी जाएगी तुम उस प्रमात्मा की खृपा का विचार तो करो हमें सब फ्री मिल रहा है बिल्कुल मुफ्त में मिल रहा है इसलिए हमको कोई कीमत नहीं है प्रत्वी पवन प्रकाश पानी जल जीवन बरसाता है वो